नमस्कार, आज के इस फाइव मिनट वीडियो में हम कॉपर का आउटलुक देखेंगे। The fall in copper. देखिए, कॉपर के प्राइजेस की बात करें तो फॉल इन कॉपर इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद हमने प्राइजेस में एक जबरदस्त तेजी देखी। तीन सौ अस्सी रुपए से आठ सौ अस्सी रुपए तक के भी लेवल हमने ऑलमोस्ट कॉपर के प्राइजेस में जाते हुए देखा। बट अब अगर हम मार्च ऑनवर्ड्स देखें तो साढ़े आठ सौ वाला कॉपर छह सौ का लेवल भी टेस्ट करता हुआ दिखाई दिया है। लगभग अगर जनवरी से अभी तक की बात करें तो सत्रह परसेंट की बड़ी गिरावट हमने कॉपर के प्राइजेस में आते हुए देखी है। कहीं ना कहीं अगर रीजंस की बात करें तो काफी इंपॉर्टेंट रीजंस है, बट आप ये देखिए कॉपर कोई भी इकोनॉमी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं रिसेंटली एक एस एंड पी ग्लोबल के डेटा बता रहे हैं कि दो हज़ार बीस इक्कीस से अगर दो हज़ार पचास तक की बात करें तो कॉपर की जो डिमांड है वो कंटिन्यू बढ़नी ही बढ़नी है, क्योंकि चाहे हम पावर सोलर पावर की बात करें, बैटरी स्टोरेज की बात करें, ऑटो एंड रिचार्जिंग ईवीज के चार्जिंग पॉइंट्स की हम जिस ढंग से बातें हो रही है, कहीं ना कहीं कॉपर का यूसेज बढ़ना ही बढ़ना है। तो अल्टीमेटली एक तरफ डिमांड कंटिन्यू बढ़ रही है, दूसरी तरफ स्टॉक या आउटपुट में कमी है। बट टाइमिंग जो फंडामेंटल्स में चेंजेस हुआ, रिसेशन का खतरा, चाइना लॉकडाउन, जिसके चलते प्राइजेस जो लगभग दस हजार पाँच सौ डॉलर के करीब एल एम ई पे था, यहाँ पे हमने एक बड़ा करेक्शन आते हुए देखा और लगभग सात हजार डॉलर के करीब भाव पहुंच गया। कारण वाइज बात करें तो सबसे पहले हम वीकनेस और थ्रेट की बात करते हैं, then हम स्ट्रेंथ और अपॉर्चुनिटी की बात करेंगे। तो वीकनेस के अंदर देखें तो दो हज़ार बाईस के अंदर हमने देखा ग्लोबल स्लोडाउन, रिसेशन और इन्फ्लेशन कंसर्न के चलते डिमांड में डिटोरेशन होना चालू हुआ, डिमांड में जबरदस्त गिरावट आई, इकोनॉमी स्लोडाउन का खतरा कंटिन्यू बना हुआ है, जिसकी वजह से ना कि कॉपर, हमने सभी मेटल्स के अंदर एक गिरावट बनती हुई देखी। चाइना की इकोनॉमी क्वार्टर टू में श्रिंक होते हुए दिखाई दे रही, क्योंकि लॉकडाउन और इंडस्ट्रियल स्लो एक्टिविटी की वजह से डिमांड में जबरदस्त गिरावट बनी थी। साथ में कुछ माइंस जो बीच में बंद हुई थी वो अब वापस रिवाइव होते हुए दिखाई दे रही है। वहीं थ्रेट की अगर बात करें तो बड़े बड़े bankers like Citi, Bank of America, Goldman Sachs, यहाँ पे सभी ने अपने फोरकास्ट दो हज़ार तेईस के लिए कम किए हैं। जहां सिटी ने सात हज़ार छह सौ पचास डॉलर किया है, बैंक ऑफ अमेरिका ने सात हज़ार दो सौ पचास के करीब रखा है और गोल्डमैन सैक्स ने तो सात हज़ार के नीचे छह हज़ार सात सौ के करीब डाउनग्रेड किया है, लगभग बाईस परसेंट का। तो ओवरऑल थ्रेट बने हुए थे। बट अब अगर हम सेकंड हाफ की बात करें तो ज्यादा करके कॉपर का सेकंड हाफ हमेशा स्ट्रांग रहता है। अब चाइना स्टिमुलस दे रहा है इकोनॉमी में, जिसकी वजह से डिमांड धीरे धीरे इंप्रूव होने की उम्मीद है क्वार्टर टू में, क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर में। रुपए में गिरावट है जो एक वैल्यूएशन वाइज थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है। पेरू की भी जो आउटपुट की बात करें तो मई मंथ में ग्यारह परसेंट से ज्यादा का फॉल था। टेक्निकली मार्केट ओवरसोल्ड जोन में पहुंच चुका है। चाइना का जो इंपोर्ट है वो कहीं ना कहीं पंद्रह परसेंट से जंप हुआ है जून मंथ में, जो संकेत देता है कि मार्केट में डिमांड इंप्रूवमेंट हो सकता है। Because हमने देखा था अब तक चाइना कोविड से जूझ रहा था, अब कोविड से बाहर निकल चुका है, जिसके चलते डिमांड रिवैम्प हुई। इनफैक्ट चाइना ने चार लाख इकसठ हजार किलोमीटर का नया रोड प्रोजेक्ट या इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट दो हज़ार तेईस तक कंप्लीट करने का एम रखा है, जिसके अंदर भी मेटल की डिमांड कंटिन्यू बढ़ते हुए दिखाई देगी। ए एन जेड ने नो डाउट फोरकास्ट बढ़ाया है दो हज़ार तेईस का, लेकिन डिमांड अपॉर्चुनिटी कंटिन्यू बनी हुई है। चार्टिकली अगर हम चार्ट पर देखें तो प्राइजेस के अंदर एक बड़ा फॉल हमने आठ सौ अस्सी से आते हुए देखा है, जो छह सौ के भाव पे जाकर होल्ड करता हुआ दिखाई दे रहा है। ये वही छह सौ के भाव है जो हमने नवंबर दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में भी देखा है, प्राइजेस ने कंसोलिडेट लिया था और फिर एक तेजी दिखाई। तो I think इतने बड़े गिरावट के बाद मार्केट एक सपोर्ट लेते हुए दिखाई देगी। वहीं अगर हम चार्ट टेक्निकल इंडिकेटर की बात करें तो वर्टेक्स बता रहा है कि यहाँ पे देखिए अर्ली साइन ऑफ रिकवरी, यहाँ पे भी मार्केट में जब गिरावट हुआ था तो अर्ली साइन ऑफ रिकवरी हुई और फिर तेजी बनी है। तो कहीं ना कहीं अर्ली साइन ऑफ रिकवरी बन रही है कॉपर में, तो शॉर्ट अवॉइड कीजिए। हाँ, प्राइजेस अगर छह सौ पैंतीस चालीस के ऊपर होल्ड होता है तो इमीडिएट टारगेट छह सौ सत्तर तक के हो सकते हैं, बट टाइमिंग शॉर्ट अवॉइड करना चाहिए। अगर सीजनैलिटी की अगर बात करें हम तो सीजनैलिटी के अंदर जुलाई मंथ हमेशा स्ट्रांग रहा है। अगस्त में थोड़ा पुल बैक जरूर होता है, बट सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में हमेशा एक बड़ी तेजी रहती है। तो ओवरऑल कॉपर में आउटलुक पॉजिटिव होते जा रहा है धीरे धीरे। शॉर्ट अवॉइड कीजिए, छह सौ के करीब बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती है। छह सौ पैंतीस के ऊपर वीकली क्लोज अगर होता है तो मार्केट में एक जबरदस्त तेजी वापस बन सकती है, जो छह सौ सत्तर तक का लेवल दिखा देगी। अधिक जानकारी के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल में हम आप तक इक्विटी, कमोडिटी, करेंसी के अपडेट लाते रहेंगे। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए।